हेलो नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता हुआ कि सभी स्टूडेंट्स के एग्ज़ाम्स आ चुके हैं और एग्ज़ाम्स जो है मार्च अप्रैल में स्टार्ट हो रहे हैं। एट्थ क्लास से लेकर के ग्रेजुएशन तक के जितने भी स्टूडेंट्स हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन के जितने भी स्टूडेंट्स हैं, सभी लोगों के एग्ज़ाम्स हैं और सभी स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा परेशान हैं। काफ़ी कमेंट्स आ रहे हैं कि सर एग्ज़ाम की तैयारी कैसे करें, कैसे हम कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई कर पाएँ, किस तरीके से हम जो अपने एग्ज़ाम में स्कोर कर पाएँ, किस तरीके से हम कम ही समय में पूरे अपने कंप्लीट सिलेबस को कंप्लीट करके उसके जो मेन मेन क्वेश्चन हैं उनको याद करके अपने एग्ज़ाम के लायक अच्छी तरीके से पढ़ाई कर लें। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस वीडियो को देखने के बाद में अगर आपने पहले से दस परसेंट पढ़ रखा है तो आप कम से कम नहीं तो सेवेंटी परसेंट पर पहुँच जाएंगे। सिर्फ दस परसेंट पढ़ा हुआ है तब भी आप सेवेंटी परसेंट पर पहुँच जाएंगे अगर आप मेरे रूल्स को फॉलो करते हैं और बहुत अच्छा स्कोर आप अपने एग्ज़ाम में कर पाएंगे, ठीक है। तो इस वीडियो को बिल्कुल देखें और कंप्लीट देखें, अच्छे तरीके से देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। चलिए स्टार्ट करता हूँ, ज़्यादा समय नहीं लूँगा। सबसे पहला टॉपिक, सबसे पहला स्टेप, सबसे इंपॉर्टेंट अपडेट और सबसे इम्पोर्टेंट यही आपका एक पैटर्न रहेगा जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको अपना टाइम टेबल बनाना है। जितने घंटे आप पढ़ते हैं, अगर आप मान लीजिए छः घंटे पढ़ते हैं, छः घंटे का टाइम टेबल बनाएं। आठ घंटे पढ़ते हैं तो आठ घंटे का टाइम टेबल बनाएं। टाइम टेबल बनाने के बाद में मैं आपको बताना चाहूँगा, सजेशन करूँगा कि कम से कम आप आठ घंटे तो पढ़ाई करें ही करें, जिस तरीके से आप लोगों के एग्ज़ाम्स पास आ चुके हैं, ठीक है। आठ घंटे पढ़ाई करें आप डेली कर सकते हैं, कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। हम तो यहाँ पर सोलह सोलह सत्रह घंटे पढ़ाई करते हैं, तो आठ घंटे पढ़ना कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं होती। डेली आठ घंटे आप पढ़ाई कर सकते हैं। आठ घंटे की पढ़ाई के जो आपका रूटीन रहेगा, आपके मोस्टली छः से सात सब्जेक्ट होते हैं जहाँ तक मैं समझता हूँ, ठीक है। आपको क्या करना है कि जितने भी आपके डिफ़िकल्ट सब्जेक्ट हैं, जो भी आपके डिफ़िकल्ट सब्जेक्ट हैं, उन सभी सब्जेक्ट को आप टॉप लेवल पर रखेंगे और जो भी आपके इजी इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट्स हैं उनको आप जो है बॉटम पर रखेंगे, ठीक है। जैसे कि आपने टाइम बनाया, आपके जितने भी टॉप, जितने भी डिफ़िकल्ट सब्जेक्ट रहेंगे उनको आप टॉप लेवल पर रखेंगे, यानी कि टॉप पर, यानी कि फर्स्ट में आप उन्हें याद करेंगे या फिर फर्स्ट में आप उन्हें पढ़ेंगे। और जो भी आपके इजी इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट हैं उनको आप रखेंगे नीचे, ठीक है, यानी कि उनको आप बाद में पढ़ेंगे। अब क्या करना है आपको, आपने अपने सुबह की शुरुआत की, सबसे पहले आप डिफ़िकल्ट क्वेश्चन को करें, डिफ़िकल्ट सब्जेक्ट को पढ़ाई करें, ठीक है। इसके बाद में आप जो है अपने जो भी आपके इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट हैं उनको पढ़ें। इससे क्या होगा कि आप जो सुबह पढ़ने बैठते हैं और जब आप पढ़ाई करते हैं तो उस समय आपका माइंड बिल्कुल फ्रेश होता है, ठीक है। आप सुबह उठ करके पढ़ाई करने बैठ रहे हैं, आपका माइंड बिल्कुल फ्रेश है, आपके दिमाग में कुछ नहीं है। उस समय आपके जो डिफ़िकल्ट क्वेश्चंस हैं वो भी आपको बहुत सॉल्व लगेंगे, वो भी बहुत ज़्यादा आपको ईजी लगेंगे, उनको भी बहुत आप आसानी से कर पाएंगे और ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा उन्हें करने में, ठीक है। लेकिन जब आप पहले से ही आपका दिमाग जो है गैदर्ड होगा, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा परेशान होगा आपका दिमाग, और आप उस समय पर डिफ़िकल्ट क्वेश्चन को करेंगे या फिर डिफ़िकल्ट सब्जेक्ट को करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा मतलब इरिटेशन होगी और आपको गुस्सा आएगा, फिर आप उन सब्जेक्ट को नहीं पढ़ पाएँगे और उन सब्जेक्ट को समझ भी नहीं पाएँगे। जो चीज़ें आपको समझनी चाहिए वो उस तरीके से नहीं समझ में आएँगी। इसलिए आपको क्या करना है कि आपको जो शुरुआत करनी है अपनी पढ़ाई की मॉर्निंग से, उसमें क्या करना है कि आपको मॉर्निंग से जब आपकी पढ़ाई की शुरुआत होगी तो डिफ़िकल्ट से शुरुआत होनी चाहिए आपकी, और जो आपका एंड होना चाहिए वो इजी सब्जेक्ट सब्जेक्ट पर होना चाहिए, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट अपडेट ये आप करके देख लीजिएगा, इसके फ़ायदे आपको खुद पता चल जाएंगे, ठीक है। दूसरी चीज़ सबसे इम्पोर्टेंट कि आपको याद कैसे करना है। मोस्टली स्टूडेंट कहते हैं कि याद कैसे करें, लेकिन याद करने से पहले एक और इम्पोर्टेंट अपडेट कि आपको नोट्स बनाने हैं, ठीक है। नोट्स आपको कैसे बनाने हैं चलिए मैं आपको बताता हूँ। देखिए नोट्स आपको इस तरीके से बनाने हैं कि आप प्रीवियस जो पेपर आपके हुए हैं मिल जाते हैं, आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं, मैंने भी काफ़ी सर्च किए हैं, ठीक है। आप प्रीवियस पेपर को देखें और प्रीवियस पेपर के अकॉर्डिंग आप नोट्स बनाएं कि क्वेश्चन किस लेवल से बनते हैं और मोस्टली क्वेश्चन को किस किस जगह से उठाया जाता है, ठीक है। एनालाइज करके आप उनके क्वेश्चंस देख सकते हैं, वहाँ से आप नोट्स बनाएं अपने टेंथ ट्वेल्थ जो भी है, ठीक है। आजकल तो सिक्स क्लास का बच्चा भी बहुत ज़्यादा एडवांस होता है, ठीक है। फ़ोन हर किसी के पास रहता है तो आप समझते हैं। और आपको क्या करना है कि नोट्स कैसे बनाने हैं ये मैं आपको बताना चाहूँगा। नोट्स बनाने के लिए आपको सबसे इम्पोर्टेंट ये रहेगा कि आपने जितना अब तक पढ़ा है, जितनी भी आपने अब तक पढ़ाई की है और जो भी आपका पढ़ा हुआ अच्छे तरीके से हो चुका है कंप्लीट, उसके आप नोट्स बनाएंगे। नोट्स उसके कैसे बनाने हैं आपको, जैसे कि मान लीजिए कोई क्वेश्चन आपको लग रहा है कि ये क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है। अब आपको क्या करना है कि जो नोट्स बनाएंगे उसको बहुत ज़्यादा शॉर्ट करके बनाएंगे, क्योंकि इतना टाइम नहीं है। जो किताबें होती हैं लेंथी तो उनमें ऑलरेडी लिखा होता है, ठीक है, लेकिन नोट्स का मतलब ये होता है कि शॉर्ट, ठीक है। नोट्स का मतलब ये होता है कि शॉर्ट, और वहाँ से आप चीज़ों को कनेक्ट कर पाएंगे अपने लॉन्ग से लेंथी से, ठीक है। तो नोट्स बहुत ज़्यादा शॉर्ट बनाएं और इतने भी शॉर्ट ना हो कि चीज़ें बिल्कुल समझ में ना आए, मतलब मीडियम टाइप के रखें नोट्स, ताकि आपको पढ़ने में भी ज़्यादा टाइम ना लगे और आप चीज़ों को समझ भी पाएँ, ठीक है। तो नोट्स जो भी आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेंगे उनके नोट्स बना के तैयार कर लें। जो भी आपके छः सात सब्जेक्ट हैं सारे के सारे नोट्स पहले बना के तैयार करने हैं आपको। नोट्स के ऊपर मैं बहुत सारी वीडियो बना चुका हूँ, आप देख सकते हैं नोट कैसे बनाते हैं, मैंने आपको वीडियो बना करके डाल दी है, आप इसी चैनल पर चेक कर सकते हैं। हालांकि मेरे पास अभी टाइम बहुत कम है, मैंने ये वीडियो बना दी है, लेकिन मैं वीडियो बनाने के बिल्कुल भी मूड में नहीं था, क्योंकि ऑलरेडी मैं अभी अपने एग्जाम्स की तैयारी कर रहा हूँ अलग, ठीक है। तो इसीलिए मेरे पास टाइम नहीं था, लेकिन मैंने वीडियो बना दी। आपको क्या करना है, नोट्स बनाने हैं। नोट्स में जिस तरीके से आपको बता रहा हूँ उस तरीके से बनाने हैं। प्रीवियस पेपर को आप एनालाइज कर सकते हैं, वहाँ से आप जो है देखें चीज़ों को किस लेवल से कहाँ कहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, उनको एनालाइज करके आप जो है अपने नोट्स बनाएं। नोट्स बनाने के बाद में आप उसी नोट्स को पढ़ें, ठीक है, उसी नोट्स को पढ़ें और उन नोट्स को जब आप पढ़ें तो आपको क्या करना है सबसे इंपॉर्टेंट, सपोज that कोई नोट्स आपने पढ़ा और कोई क्वेश्चन आपको समझ नहीं आ रहा, ठीक है, आप जैसे कि उसको समझ नहीं पा रहे हैं, तो उसके लिए आप बुक उठा करके देख सकते हैं, वहाँ से आप उसका लेंथ ही जो भी होगा कंप्लीट आपको उसका जो एक्सप्लेनेशन वहाँ पर दिया हुआ है उसे आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो आपको नोट्स बनाने हैं। नोट्स बनाने के बाद में आपको पढ़ना कैसे है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ याद कैसे करना है नोट्स बनाने के बाद में, अब ये आ जाती है, ठीक है। तो देखिए नोट्स आपने बना लिए, टाइम टेबल बना लिया, आपने डिफ़िकल्ट क्वेश्चंस को या फिर डिफ़िकल्ट सब्जेक्ट को स्टार्टिंग में रख दिया और बाकी के जितने भी इंटरेस्टिंग हैं वो उनको एंड में रख दिया, ठीक है। तीनों काम आपने कर लिए। अब बात आती है पढ़ाई कैसे करनी है, याद कैसे करनी है चीज़ों को। देखिए, याद करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट अपडेट और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये रहेगी आप लोगों के लिए कि आप दो घंटे किसी चीज़ को पढ़ रहे हैं, ठीक है। सपोज that जो भी आपने नोट्स बना करके तैयार किए हैं, दो घंटे आप किसी भी एक नोट को पढ़ेंगे, ठीक है, या फिर ढाई घंटे पढ़ेंगे, जो भी आप अपना टाइम बना रहे हैं, जितनी आपकी एफिशिएंटी है पढ़ने की, जितनी आपकी कैपेबिलिटी है पढ़ने की, जो आपने टाइम बनाया है, ठीक है। आप दो घंटे पढ़ते हैं तो दो घंटे में आपको करना क्या है, दो घंटे में आपको डेढ़ घंटे तो पढ़ाई करनी है। सपोज that आपने बनाया है कि मैं साइंस का सब्जेक्ट या फिर कॉमर्स का सब्जेक्ट दो घंटे पढ़ूंगा। अब आपको क्या करना है कि वही आप दो घंटे नहीं पढ़ेंगे, उसे आप सिर्फ डेढ़ घंटे पढ़ेंगे और आधे घंटे क्या करेंगे कि आधे घंटे आप उसे लिखेंगे बिना देखे। जो आपने डेढ़ घंटे डेढ़ घंटे पढ़ा उसको आप आधे घंटे बिना देखे लिखेंगे। बिना देखे लिखने से क्या हुआ कि ये बात तो आप जानते ही हैं कि जब आप एग्ज़ाम देने जाएंगे तो रिटर्न होगा, ठीक है, और रिटर्न करेंगे तो वहाँ से क्या होगा, जब आप आधे घंटे लिखेंगे ना उस चीज़ को, तो एक तो बहुत बड़ी चीज़ है ये, आप समझिएगा, एक बार करके देख लीजिएगा कि वो जो चीज़ें आपने याद की हैं ना, लिखने से वो और भी ज़्यादा गहरी हो जाएंगी आपके माइंड में, बिल्कुल बैठ जाएंगी, फिट हो जाएंगी आपके दिमाग में। और जब आप लिखेंगे ना, तो जब आप एग्ज़ाम देने जाएंगे और कोई भी चीज़ आपके दिमाग से निकल चुकी होगी, तो जब आप लिखने बैठेंगे ना वहाँ पर ऑलरेडी आपका माइंड वहीं चला जाएगा जब आपने पहले प्रैक्टिस की थी वहाँ पर। आप समझ जाएंगे कि ये तो मैंने लिख कर देखा था, आपको अपने आप पता चल जाएगा, अपने आप फील हो जाएगा कि ये तो मैंने लिख के देखा था। अगर कोई भी चीज़ आप भूल रहे होंगे, ठीक है, और जो आप जिस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ कि आप आधे घंटे लिखे हैं और वही चीज़ आपकी एग्ज़ाम में आ जाती है, तो आपको तुरंत याद आ जाएगा ये तो मैंने लिखा था वहाँ पर घर पे, ठीक है। तो इस तरीके से आपको क्या करना है कि आधे घंटे आपको लिखना है, जो भी आप डेढ़ घंटे पढ़ेंगे उसको बिना देखे आधे घंटे लिखें हैं और लिखने के बाद में उसको इम्प्रूव करें, देखें आपने कहाँ तक अच्छे तरीके से याद किया है। जितना याद किया है दूसरे दिन आप वहीं से शुरुआत करें, उसी पेज से, उसी नोट के पेज से स्टार्टिंग करें, दूसरे दिन फिर वहाँ से पढ़ें, फिर उतना लिखें आधे घंटे, तीसरे दिन फिर वहाँ तक पढ़ें जहाँ तक आपने याद कर लिया, ठीक है। इस तरीके से आपको डेली पढ़ना है और पढ़ने के साथ में आपको लिखना ज़रूर है। अगर आप नहीं लिखते हैं तो बिल्कुल भी चीज़ें याद नहीं होंगी, मैं आपको बता देता हूँ, लिखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ये मैं पहला ही आ, मतलब इंसान हूँ जो आपको बोल रहा हूँ कि आपको लिखने के मतलब पढ़ने के साथ में आपको लिखना भी है। मोस्टली आपसे लोग बोलते हैं कि लिखने के साथ में रिवीजन, पढ़ने के साथ में रिवीजन करो या फिर जितना रिवीजन करोगे उससे चीज़ें याद होंगी, लेकिन मैं बोलता हूँ कि रिवीजन तो करो ही, लेकिन लिखने से चीज़ें और जल्दी याद होती हैं। क्योंकि लिखने से क्या होता है कि जो हम लिखते हैं ना वो आपको खुद ही फील हो जाएगा। लेकिन मैं बताना चाहूँगा, जब हम लिखते हैं किसी चीज़ को तो वो हमारे दिमाग में ऑटोमेटिक हिट कर रही होती है कि ये मैंने पहले पढ़ा था, ये मैंने वर्ड पहले पढ़ा था, तो वो ऑलरेडी हमारे माइंड में हिट करती हैं, तो वो सारी चीज़ें और भी हमारे दिमाग में अच्छे तरीके से, गहरे तरीके से, बिल्कुल डीपली जा कर के बैठ जाती हैं, ठीक है। तो आपको डेढ़ घंटे, अगर आप दो घंटे पढ़ाई का टाइम समय बना रहे हैं किसी भी नोट का, दो घंटे में से आप डेढ़ घंटे पढ़ेंगे और आधे घंटे उसको लिखेंगे, उससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, रिटर्न में भी आपको फ़ायदा मिलेगा और याद करने में भी फ़ायदा मिलेगा।
अब सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ वो ये है कि आपको किस तरीके से चीज़ों को रिलेट करके याद करना है। रिलेट करके याद करने से क्या होता है कि हम चीज़ें कभी नहीं भूलते। रिलेट करने का मतलब ये होता है, सपोज़ that आपने कोई क्वेश्चन पढ़ा, science, commerce, physics, art side किसी का भी, ठीक है, तो आपको क्या करना है कि जो आपने क्वेश्चन पढ़ा हुआ है उस क्वेश्चन में आपको एक चीज़ हमेशा याद रखनी है कि उसको रिलेट करके चलना है, ठीक है। रिलेट करने का मतलब चलिए मैं आपको बता ही देता हूँ। जैसे कि कोई भी क्वेश्चन आपने लिया, सपोज that मैं एक फ्रेजल वर्ब ले लेता हूँ, ठीक है। जैसे कि एक फ्रेजल वर्ब है जिसका मैंने देखा है यहाँ पर लिखा हुआ है अवॉइड बाई, ठीक है। अब अवॉइड बाई हम याद कर रहे हैं इसे, ठीक है। अब इसे हम कैसे रिलेट करके याद करेंगे? रिलेट करने का मतलब ये हो गया, जैसे अवॉइड बाई का मतलब होता है टू रेस्पेक्ट और ओबे अ डिसीजन, ठीक है, यानी कि किसी भी डिसीजन का, किसी भी कानून का पालन कर रहे हैं, इसका मतलब होता है अवॉइड बाई। अब इसको हम कैसे रिलेट करेंगे? सपोज that आपके घर में कोई आपसे छोटा है तो आप बोल सकते हैं कि अवॉइड बाई, ठीक है, इस तरीके से बोल सकते हैं अवॉइड बाई मतलब मेरे कानून का मतलब मेरा जो भी डिसीजन है, फिर मेरा जो भी रूल है, मेरा जो भी नियम है उसका पालन कर या फिर पालन करो, इस तरीके से। अगर आप का कोई बड़ा है तो आप ये बोल सकते हैं अवॉइड बाई मतलब मैं उसका पालन कर रहा हूँ या फिर मैं उसकी बात को मान रहा हूँ। उस तरीके से आप चीज़ों को रिलेट करें, यानी कि चीज़ें जो होती हैं ना उनको घर में बोलने की कोशिश करें। कहने का मतलब ये है मेरा, घर में बोलने की कोशिश करें और ज़्यादा से ज़्यादा उस चीज़ों को बोलने की कोशिश करें। सपोज़ that आप कोई भी क्वेश्चन याद कर रहे हैं, कोई भी क्वेश्चन आपका ऐसा है जो आपको बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट लग रहा है, तो आप क्या करें कि उन डिफ़िकल्ट क्वेश्चंस के लिए ट्रिक बनाएं। आप ट्रिक बनाने का मतलब ये होता है कि उसके ऊपर वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। एक्चुअली मैं वीडियो बना सकता हूँ उसके ऊपर, ये तो मैंने आपको थोड़ा समझा दिया, हिंट हिंट दे दी आपको। उसके ऊपर वीडियो काफ़ी लंबा होगा, उसमें आपको समझाना पड़ेगा कि किस तरीके से आपको चीज़ों को रिलेट करना है। वहाँ पर अलग पैटर्न्स होते हैं, अलग कोड होते हैं, जहाँ से कि आप चीज़ों को रिलेट करके बहुत ही आसानी से चीज़ों को याद कर पाएंगे। कितना भी डिफ़िकल्ट क्वेश्चन हो आपको बहुत ही जल्दी याद हो जाएगा, लेकिन वहाँ पर कुछ कोडिंग डिकोडिंग्स होती हैं जो आपको काफ़ी मतलब सीखनी पड़ती हैं। तो मैं बस आपसे इतना कहूँगा कि चीज़ों को रिलेट कर लें, ठीक है, रिलेट करके याद करें, यानी कि ये भी एक ट्रिक होती है चीज़ों को रिलेट करके याद करने की। सपोज that कोई भी क्वेश्चन है, आप उस क्वेश्चन को कोडिंग डिकोडिंग से याद कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं और इनमें थोड़ा सा टाइम लगता है समझने में, लेकिन आप अगर नहीं समझ पाते, इतने मैच्योर नहीं हैं, तो आप इसी तरीके से चीज़ों को याद करें कि चीज़ों को घर में ज़्यादा बोलें, ठीक है। जो भी आपके घर में जिन लोगों के बीच में आप रह रहे हैं उनके बीच में ज़्यादा चीज़ों को बोलने की कोशिश करें, चीज़ों को बार बार बोलें, वहाँ से चीज़ें आपको याद होंगी, ठीक है। और ट्रिक्स को यूज करें। ट्रिक्स का मतलब यही हो गया कि कोई भी वर्ड है तो आप उसे घर की किसी भी चीज़ से रिलेट करें। घर में आपके कोई भी चीज़ रखी हुई है और जो भी क्वेश्चन है उससे रिलेट है थोड़ा सा भी, तो उससे रिलेट करने की कोशिश करें, जिससे कि वो चीज़ और भी ज़्यादा आपको अच्छे तरीके से याद होगी। घर में अपने बड़ों से या छोटों से उन चीज़ों को बोलने की कोशिश करें, जिससे कि चीज़ें आपके दिमाग में बैठेंगी, ठीक है। जो डिफ़िकल्ट क्वेश्चन हैं, ये मैं डिफ़िकल्ट क्वेश्चन के लिए बता रहा हूँ जो याद नहीं हो पाते हैं, जो समय ज़्यादा लेते हैं, ठीक है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट।
कि रिटन एग्ज़ाम है तो सर हमें तैयारी कैसे करनी है, मतलब रिटन की, क्योंकि हमें लिखना है और लिखने के लिए समय एक तरीके से कम ही होता है। स्टूडेंट मोस्टली यही कहते हैं कि सर समय कम पड़ जाता है लिखने के लिए, हमारी स्पीड नहीं बढ़ पाती और हम एक साथ में दो दो काम कैसे करें। तो देखिए, मैंने आपको बताया था आधे घंटे आपको पढ़ना है, सॉरी डेढ़ घंटे आपको पढ़ना है और आधे घंटे आपको लिखना है, ऑलरेडी बता चुका हूँ। अब आपको क्या करना है कि मैंने क्या किया था, मैं अपना बताना चाहूँगा। मैंने लिखने के लिए एक सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये की थी कि मैं मार्केट में आपको कॉपियाँ मिल जाएंगी, ठीक है। आप कहीं भी मार्केट में जाएं और मार्केट में जाकर के ये बोल दें कि जो एग्ज़ाम्स की कॉपी होती है वो कॉपियाँ दे दें, ठीक है। मैंने आप मैं बताना चाहूँगा, मैं साठ सत्तर कॉपी लेके आया था एक साल के लिए, मतलब एक बार के लिए साठ सत्तर कॉपी लेके आता था और वही कॉपी मैं भरता था। उससे क्या होता था कि मेरी जो लिखने की कैपेबिलिटी थी, जो मेरा लिखने का तरीका था और जो मेरा लिखने का पैटर्न था वो बहुत ज़्यादा इम्प्रूव होता था। मैं उन्हीं कॉपियों को सेम वही कॉपियाँ होती हैं, बस ये होता है कि उनमें थोड़े से साइन नहीं होते और थोड़ी सी उसमें जो स्ट्रक्चर होता है थोड़ा सा अलग होता है, बाकी का साइज़ भी वही रहता है, पेज भी उतने रहते हैं और उसी तरीके से आपको मार्केट में कॉपी मिल जाएंगी। क्योंकि जो पेपर की कॉपी होती है वो कॉपी दे दीजिए, आप किसी भी शॉप पर जा कर के पूछ सकते हैं, मिल जाएंगी आपको मार्केट में, ठीक है। तो उन कॉपियों पर आप लिखें। जो घर की कॉपियाँ होती हैं, जैसे कि आप जो रफ पेयर यूज करते हैं ना, उन कॉपियों को यूज ना करें, रजिस्टर को यूज ना करें। आप क्या करें कि पेपर वाली कॉपियों को यूज करें और पेपर वाली कॉपियों पर आप क्वेश्चंस को लिखें, ठीक है। पेपर वाली कॉपी आप लेकर के आएँ और ज़्यादा महंगी नहीं मिलती है, आप दस बीस कॉपी लेकर के आ सकते हैं। अगर ज़्यादा नहीं लिख पाते तो आप दो लिख लीजिए एक दिन में, तीन लिख लीजिए, लेकिन मैं तो काफ़ी लेके आता था क्योंकि मेरे को स्कोर ज़्यादा करना था अपने एग्ज़ाम्स में और लिखना मेरे को ज़्यादा पड़ता था, ठीक है। तो आप ला सकते हैं कॉपियों को और उन कॉपियों को ला कर के आप उनसे प्रैक्टिस करें। उनसे क्या हुआ कि आपका जो लिखने का जो एवरेज है वो बहुत ही ज़्यादा इम्प्रूव हो जाएगा। एक्चुअली क्या होता है, स्टूडेंट सबसे ज़्यादा मात एक ही जगह पे खाते हैं कि चीज़ें याद हो जाती हैं और याद होने के बाद उनके पास लिखने के लिए समय कम पड़ जाता है, क्योंकि वो एग्ज़ाम के समय पर क्या करते हैं, याद करने में समय ज़्यादा लगा देते हैं, लिखते कम है। तो उनके हाथ जो होते हैं बहुत ही ज़्यादा काम नहीं कर पाते, क्योंकि हम अगर कोई चीज़ करना बंद कर दें तो फिर हमारी वो चीज़ निकल जाती है दिमाग से। तो क्या है कि हाँ, अगर हम प्रैक्टिस करते रहते हैं तो वहाँ से हमारी चीज़ें बनी रहती हैं दिमाग में और फिर उसी के हिसाब से हम एवरेज कर पाते हैं किसी भी चीज़ में। तो बस मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि कॉपी आप ला सकते हैं मार्केट से, कॉपी आपको मिल जाएगी और कॉपी ला करके आप उस कॉपी को ज़रूर यूज़ करें, प्रैक्टिस करें, ठीक है। प्रैक्टिस करने से आपको ये होगा कि आप एग्ज़ाम में और भी अच्छे तरीके से स्कोर कर पाएंगे।